हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपको सिखाएंगे Neck me underground piping कैसे लगानी है। तो ये मैंने पाइपिंग तैयार करके रखी हुई है। अगर इसको आप सीखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ पे आप क्लिक करके इसको सीख सकते हैं। तो सबसे पहले हमने गले को पेस्ट करना है कपड़े के ऊपर। अगर आपकी पेस्टिंग या बुकरम चिपकने वाली है तो आप प्रेस से पेस्ट कर सकते हैं, नहीं तो आप सिलाई लगाकर इस तरीके से भी पेस्ट कर सकते हैं। तो ठीक है, इस तरीके से हमने नेक को पेस्ट कर लेना है सिलाई से और आधा आधा इंच हमने मार्जिन छोड़ते हुए इस तरीके से कॉर्नर में हमने कट लगा देने हैं और कपड़े को भी हमने बुकरम के ऊपर इस तरीके से फोल्ड कर देना है। ठीक है, ऐसे फोल्ड करने के बाद हमने क्या करना है, और ये देखिए मैंने कपड़े को फोल्ड कर दिया है। और इसके बाद हमने क्या करना है, यहाँ पे मशीन से बुकरम के ऊपर ऊपर हमने एक सिलाई लगानी है। ठीक है, इस तरीके से आप बुकरम के ऊपर सिलाई लगा दें ताकि हमें पता चल सके इसकी उल्टी साइड में कि हमने कहाँ पे लाइन जो वो है पाइपिंग है वो कहाँ पे लगानी है। तो ये देखिए सिलाई दिख रही है मेरी, तो इसके ऊपर ऊपर आपने इस तरीके से पाइपिंग लगानी है। तो इसमें बूट बदलने की भी, जो मशीन का बूट होता है उसको बदलने की भी ज़रूरत नहीं है। अगर थोड़ी सी प्रैक्टिस करेंगे तो ऐसे मतलब बूट बदलने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होगी, इस तरीके से आपकी पाइपिंग लग जाएगी। तो सिलाई के ऊपर ऊपर आपने पाइपिंग को खींचना नहीं है, इस तरीके से सिलाई के ऊपर ऊपर ही आपने देखते जाना है कि सिलाई हमारी कहाँ है और इस तरीके से आप पाइपिंग लगाते जाएंगे। तो जहाँ पे कॉर्नर है वहाँ पे छोटा सा कट लगा देंगे ताकि हमारी जो पाइपिंग है वो टर्न करने में आसान हो। ठीक है, आसानी से टर्न हो जाए। तो इस तरीके से आपने पाइपिंग को लगाना है। ये बहुत आसान है पाइपिंग लगाना, इसमें बस थोड़ी सी प्रैक्टिस की ज़रूरत होती है, तो बड़े आराम से पाइपिंग लग जाती है। तो जहाँ पे भी कॉर्नर हो वहाँ पे आप छोटा सा कट लगा लें ताकि आसानी से हमारी पाइपिंग जो मुड़ जाए। और इस तरीके से मोड़ते हुए पाइपिंग को बिल्कुल भी खींचना नहीं है, बार बार मैं कह रही हूँ, अब खींचना नहीं है, ढीले हाथों से पाइपिंग आप लगा सकते हैं। तो इस तरीके से हमारी पाइपिंग लग चुकी है। अब ये हमारा शर्ट पीस है, इसकी हम जो सेंटर है वहाँ सेंटर कर लेंगे नाखून लगा करके, नहीं तो आप प्रेस से भी इसका सेंटर बना सकते हैं क्योंकि कॉटन फैब्रिक है, नाखून लगा देंगे तो भी अच्छे से सेंटर बन जाएगा। तो नेक का भी हमने सेंटर बना लिया है। ठीक है, इस तरीके से सेंटर बनाते हुए अब ये जो लाइन हमारी दिख रही है सेंटर वाली, इसमें हम गले को इस तरीके से रखते हुए पेस्ट कर देंगे।
ठीक है, ऐसे हम रफ सिलाई लगाएंगे, बाद में कटिंग में आ जाएगी हमारी, खुल जाएगी ये वाली सिलाई। तो रफ सिलाई लगाते हुए इसको हम अटैच कर देंगे। ठीक है, इस तरीके से हमने इसको अटैच कर देना है। तो ये मैंने सिलाई लगा दी है। अब ये हमारी जो सिलाई दिख रही है ऊपर, जो हमने piping लगाई हुई है, इसके ऊपर ऊपर ही बिल्कुल आपने सिलाई लगानी है। ठीक है, ज़रा सी भी इधर उधर नहीं होनी चाहिए। अगर आपको लगता है कि piping के ऊपर हमारी सिलाई चढ़ रही है तो आप इसको खोल करके दोबारा से सिलाई लगा लें। तो इस तरीके से आपने सिलाई के ऊपर ही सिलाई लगानी है। तो इस तरीके से आपकी piping लग जाएगी और आप एक बार देख लें आपकी piping जो सही से लगी है कि नहीं। तो ये देखिए मेरी एक बार में ही piping अच्छे से लग गई है। तो इस तरीके से आपने थोड़ा सा मार्जिन छोड़ते हुए गले को कट कर लेना है और कॉर्नर में कट लगा लेने हैं, छोटे छोटे कट लगा लेने हैं। इससे क्या होता है, हमारा गला जो आसानी से पलट जाता है। अब गले को हम पलट देंगे। तो ये देखिए कितनी अच्छी सी हमारी piping निकल के आई है और ये मैंने रफ सिलाई लगा दी है। बाद में इसको तरपाई करके हम फिनिशिंग दे देंगे। तो आपको मेरी वीडियो कैसी लगी प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for.